Welcome to the Prayagraj Institute daily practice set में आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश विशेष से संबंधित अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने पहले प्रश्न के साथ। हमारे सामने जो पहला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश का चरकुला क्या है। आपको बताना है कि उत्तर प्रदेश का चरकुला क्या है। तो चरकुला एक ब्रज क्षेत्र का पारंपरिक लोक नृत्य है। क्या है? लोक नृत्य है। तो ये नृत्य जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो उत्तर प्रदेश का चरकुला क्या है? ब्रज क्षेत्र का एक पारंपरिक लोक नृत्य, जिसमें महिलाएं जो है वो घूंघट में घूंघट में जो है वो डांस करती हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक। तो ये जो महिलाएं हैं घूंघट में नृत्य करती हैं और यह कहाँ का नृत्य है? तो ब्रज क्षेत्र का, ऑप्शन डी। केंद्रीय विश्वविद्यालय बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय विद्या विहार किस शहर में स्थित है? तो यह स्थित है लखनऊ में, ठीक। तो आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि इस विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? तो इस विश्वविद्यालय की स्थापना उन्नीस सौ नाइनटीन नाइन्टी सिक्स में हुआ था। बरसाना होली के साथ खेली जाती है। तो आपको बताना है कि जो बरसाना की होली है वह किसके साथ खेली जाती है? टमाटर, दूध, पत्थर, डंडे। तो बरसाना की होली जो है वो डंडे के साथ खेली जाती है, ठीक, ऑप्शन डी। उत्तर प्रदेश में आयोजित काम्पिला मेला, काम्पिला मेला किस समुदाय से जुड़ा हुआ है? तो काम्पिला मेला जैन समुदाय से जुड़ा है, ऑप्शन ए, ठीक है। तो काम्पिला मेला जो है वो जैन समुदाय से जुड़ा हुआ है और इसका आयोजन जो है उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद जिले में होता है, ठीक है। तो फर्रुखाबाद जिले में काम्पिला जगह है, वहाँ पे इस मेले का आयोजन जो है वो हर वर्ष होता है। मदन मोहन मालवीय प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय स्थित है। तो आपको बताना है कि मदन मोहन मालवीय विश्वविद्यालय कहाँ पे है? तो यह स्थित है गोरखपुर में, option A, option A Gorakhpur. तो मदन मोहन मालवीय प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय गोरखपुर में है। माघ मेला के दिन शुरू होता है। तो आपको बताना है कि माघ मेला जो है वो किस दिन से शुरू होता है, ठीक है। तो माघ मेला का प्रारंभ होता है मकर संक्रांति से, मकर संक्रांति से, जिसको आम बोलचाल भाषा में जो है वो खिचड़ी भी बोला जाता है, ऑप्शन ए। कवि संत कबीर का जन्म और पालन पोषण किस शहर में हुआ था? ठीक, तो कवि संत कबीर का जन्म और पालन पोषण जो है किस शहर में हुआ था, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो वह शहर है वाराणसी, ठीक है। तो संत कबीर जी का जो जन्म है और पालन पोषण वो कहाँ होता है? वाराणसी में होता है, ऑप्शन सी। लखनऊ घराने की नींव उस्ताद द्वारा रखी गई थी। तो आपको बताना है कि लखनऊ घराने की नींव किस उस्ताद के द्वारा रखी गई थी। तो ये है बस्सू खां। क्या? बस्सू खां, ऑप्शन बी।
अमीर खुसरो द्वारा रचित कविता छाप तिलक सब छीनी, छाप तलक सब छीनी किस भाषा में एक काफी प्रसिद्ध रचना है अमीर खुसरो की? तो यह लिखी गई थी ब्रज भाषा में। क्या? ब्रज भाषा में, ऑप्शन सी। तो ब्रज भाषा में रचित थे छाप तिलक सब छीनी, ठीक। तो यह अमीर खुसरो की रचना है। उत्तर प्रदेश के किस जिले को पीतल नगरी के नाम से भी जाना जाता है? तो उत्तर प्रदेश का जो मुरादाबाद जिला है उसको पीतल नगरी के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि पीतल का कार्य जो है यहाँ पे बहुत मात्रा में होता है, ठीक है। तो इसे जो है ब्रास सिटी या पीतल नगरी भी कहा जाता है। कौन सा कत्थक घराना उस नृत्य शैली के आध्यात्मिक पहलुओं पर अधिक ध्यान देता है? ठीक है, तो आपको बताना है कि जो कत्थक नृत्य शैली है, कत्थक नृत्य शैली, उसमें जो आध्यात्मिक पहलू हैं उन पर सबसे अधिक ध्यान देने वाला कौन सा घराना है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये है बनारस। जो बनारस घराना है वह कत्थक, कत्थक नृत्य शैली में जो उसका जो आध्यात्मिक पहलू है उस पर विशेष तौर से ध्यान देता है, ऑप्शन बी। कब संयुक्त प्रांत का नाम बदलकर उत्तर प्रदेश किया गया था? तो आपको बताना है उस डेट को जब संयुक्त प्रांत का नाम बदलकर जो है उत्तर प्रदेश किया गया था। तो यह डेट थी 24 जनवरी 1950। तो 24 जनवरी 1950, इसी वजह से अब हर साल 24 जनवरी को जो है हम उत्तर प्रदेश दिवस मनाते हैं और इसकी शुरुआत होती है 2018 से। कब से होती है? 2018 से। काला नमक चावल किस, चावल की किस्म को एक जिला एक उत्पाद योजना के तहत उत्तर प्रदेश के यहाँ पे खाली स्थान है जिले से उत्पाद के रूप में चुना गया है। तो आपको उस जिले का नाम बताना है जहाँ का एक डिस्ट्रिक्ट एक प्रोडक्ट के रूप में काला नमक को चूज किया गया है, ठीक है। तो यह जिला है सिद्धार्थ नगर। क्या? Option B Siddharth Nagar. सूफी कवि अमीर खुसरो का जन्म उत्तर प्रदेश के किस जिले में हुआ था? तो अमीर खुसरो का जन्म हुआ था एटा में। उत्तर प्रदेश के एटा में जो है अमीर खुसरो का जन्म हुआ था। बहु बेगम का मकबरा उत्तर प्रदेश के यहाँ पे खाली स्थान है में स्थित है। तो आपको बताना है कि बहु बेगम का मकबरा उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो यह स्थित है फैजाबाद में, जो कि आज की डेट का अयोध्या है, ठीक है। तो फैजाबाद का नाम जो है चेंज करके अयोध्या कर दिया गया है। तो बहु बेगम का मकबरा जो है वो फैजाबाद में, ऑप्शन डी, और आज का अयोध्या। निम्नलिखित में से किस प्रसिद्ध भारतीय शास्त्रीय गायिका को उसके शिष्यों द्वारा प्यार से अप्पा जी, ध्यान दीजिए, प्यार से अप्पा जी बुलाया जाता था? तो ये थी गिरिजा देवी। तो गिरिजा देवी के जो शिष्य थे उनको अप्पा देवी कह के बुलाते थे या अप्पा जी कह के बुलाते थे, ऑप्शन ए।
उत्तर प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, यहाँ पे खाली स्थान है, संप्रदाय से संबंधित हैं। ठीक है, तो आपको बताना है कि योगी आदित्यनाथ किस संप्रदाय से संबंध रखते हैं। ठीक, तो यहाँ पे सही उत्तर है ऑप्शन बी, नाथ संप्रदाय। तो योगी आदित्यनाथ जो है वो नाथ संप्रदाय से संबंध रखते हैं और इनका जन्म जो है उत्तराखंड में हुआ था और पहले जो है उत्तराखंड 2000 से पहले उत्तराखंड जो है उत्तर प्रदेश का ही भाग था। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जिलों में से किसकी सीमा नेपाल के साथ लगती है? तो आपको बताना है किसकी सीमा जो है वो नेपाल के साथ लगती है। तो दिए गए ऑप्शन में आपका जो सही उत्तर है वो है महाराजगंज। क्या? महाराजगंज। अब जो है उत्तर प्रदेश के मैप से हम लोग जानेंगे कि वह कौन से जिले हैं जो नेपाल की सीमा के साथ लगते हैं। तो यहाँ पे देखिए, पीलीभीत एक, लखीमपुर खीरी दो, बहराइच तीन, श्रावस्ती चार, बलरामपुर पाँच, सिद्धार्थनगर छः और महाराजगंज। तो ये जो है वो सात जिले हैं। One two three four five six और सेवन, ये जो सात जिले हैं वो नेपाल के साथ सीमा जो है वो साझा करते हैं। अब यहाँ पे एक और प्रश्न पूछा जाता है कि उत्तर प्रदेश के साथ अन्य कितने भारत के प्रदेश हैं जो इसके साथ सीमा जो है वो साझा करते हैं? तो उत्तराखंड एक, हिमाचल प्रदेश ध्यान रखिएगा दो, हरियाणा तीन, राजस्थान चार, ये पूरा जो है ये पोर्शन जो है ये मध्य प्रदेश का है, मध्य प्रदेश पाँच, छत्तीसगढ़ छः, झारखंड सात, बिहार आठ। ये जो है वो प्रमुख राज्य हो गए जो कि उत्तर प्रदेश के साथ जो है वो सीमा साझा करते हैं। अगर हम दिल्ली को भी कंसिडर कर लें, दिल्ली को, तो अगर हम दिल्ली को कंसिडर कर लेते हैं जो कि एक यूनियन टेरिटरी है, तब प्रदेशों की संख्या हो जाएगी एट प्लस वन, मतलब कि नाइन। ठीक है, अदरवाइज आप लोग याद रखिएगा जो प्रमुख रूप से जो जिले हैं वो आठ हैं। ठीक है, अगर दिल्ली को कंसिडर कर दें जो कि एक यूनियन टेरिटरी है, केंद्र शासित प्रदेश है, तब जो है प्रदेशों की संख्या हो जाएगी नौ। ठीक है, अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। एक जिला एक उत्पाद योजना के तहत हस्तनिर्मित कागज के उत्पादन के लिए उत्तर प्रदेश के, यहाँ पे खाली स्थान है, जिले को चुना गया है। ठीक है, तो आपको बताना है कि एक जिला एक उत्पाद योजना के तहत हस्तनिर्मित कागज के उत्पादन के लिए उत्तर प्रदेश के किस जिले को चुना गया है? तो इसका सही उत्तर है जालौन। क्या? Option B Jalaun. Agra और अवध के संयुक्त प्रांत, जिन्हें अब उत्तर प्रदेश के नाम से जाना जाता है, वर्ष 1921, ध्यान दीजिएगा 1921 में अपनी राजधानी को, यहाँ पे खाली स्थान है, से लखनऊ में स्थानांतरित किया था। ठीक है, तो आपको बताना है कि 1921 में जो है वो उत्तर प्रदेश की, या ये कहा जाए संयुक्त प्रांत की राजधानी किया थी। तो इस प्रश्न को जो है वो ध्यान से पहले आप देखिए। ठीक है, प्रश्न है क्या? प्रश्न ये है कि आगरा और अवध के संयुक्त प्रांत जिन्हें अब उत्तर प्रदेश के नाम से जाना जाता है, ने वर्ष 1921 में अपनी राजधानी को खाली स्थान से लखनऊ से स्थानांतरित किया था। तो उन्होंने स्थानांतरित पहले जो था वो इलाहाबाद में था, ऑप्शन यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया, ये है इलाहाबाद, ठीक है, इलाहाबाद, इसको ध्यान में रखिएगा। गौतम बुद्ध की माँ देवदह राज्य के शासक परिवार से थी, जो अब उत्तर प्रदेश के खाली स्थान है जिले में है, ठीक है। तो आपको बताना है कि जो देवदह राज्य है वर्तमान में उत्तर प्रदेश के किस जिले में पड़ेगा, तो ये पड़ेगा बस्ती में। कहाँ? बस्ती में, ऑप्शन सी। वाल्मीकि का आश्रम महा ब्रह्मवर्त में था जो है, ठीक है। तो आपको बताना है कि वाल्मीकि का आश्रम ब्रह्मवर्त में था जो आज की डेट में कहाँ पे मिलेगा या किस जिले में मिलेगा, ठीक है। तो इसका सही उत्तर है बिठूर, जो कि कानपुर में, ऑप्शन ए। पहली जनवरी 1845 को उत्तर प्रदेश ने, यहाँ पे खाली स्थान है, नामक पहला हिंदी समाचार पत्र निकाला, जिसे गोविंद रघुनाथ ने संपादित किया था। तो आपको जो है उस समाचार पत्र का नाम बताना है। तो यह समाचार पत्र है बनारस अखबार। क्या? बनारस अखबार। तो बनारस अखबार पहली जनवरी 1845 को उत्तर प्रदेश का पहला हिंदी समाचार पत्र था और जिसके संपादक थे गोविंद रघुनाथ। भेड़कुंड, जहां अर्जुन ने द्रौपदी से शादी करने के लिए मछली को निशाना बनाया था, उत्तर प्रदेश के खाली स्थान है किस जिले में? तो आपको बताना है कि जो भेड़कुंड है वो आज की डेट में उत्तर प्रदेश के किस जिले में मिलेगा, ठीक है। तो ये है ऑप्शन सी फर्रुखाबाद, ठीक है। तो फर्रुखाबाद का जो भेड़कुंड है, जहाँ पे अर्जुन ने द्रौपदी से शादी करने के लिए मछली को निशाना बनाया था, वह जो है उत्तर प्रदेश का वो फर्रुखाबाद जिला है, ठीक है। यह वीडियो आपको कैसा लगा, जैसा भी लगा हो आप अपने सुझाव जो है कमेंट बॉक्स में जरूर दें और इस वीडियो की पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल the PRAYAGRAJ INSTITUTE को ज्वाइन कीजिए और इस वीडियो को आप लोग प्राप्त कर सकते हैं। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।